हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम इस वीडियो में देखेंगे समान ज्ञान के कुल 40 क्वेश्चन जो कि Bihar B.Ed में 40 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंस होगा और ये हमारा सेट आठवां है। अगर आपने इसके पहले वो सारे सेट नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, आप जल्दी से जल्दी देख लें क्योंकि आपका एग्ज़ाम जो है वो बहुत ही जल्द होने वाला है। दोस्तों चलिए हम इस वीडियो में देखेंगे और अगर आपको इस वीडियो का pdf चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और अपने फ्रेंड को शेयर कर दें। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे देखते हैं पहला क्वेश्चन जो है कह रहा है सूची एक का मिलान सूची दो से करना है। देखिए पहला जो क्वेश्चन कह रहा है प्राचीन भारतीय ग्रंथ एवं लेखक, ये सारे ग्रंथ दिए हैं, ठीक है, और उसके लेखक दिए हैं। तो जैसे मुद्रा राक्षस के लेखक हैं विशाख दत्त, तो ऐसे ही ये सारे ग्रंथ यहाँ पे पांच दिए हैं। तो इनमें से जो है वो सूची एक और सूची दो को मिलाना है। तो देखिए यहाँ पे जो है वो हमारा राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा, तो आप इसे मिलान कीजिए, इसका राइट आंसर क्या है बताइए। तो इसका राइट आंसर जो है वो एक का सी हो जाएगा। जैसे यहाँ पे चलते हैं, जो है मुद्रा राक्षस विशाख दत्त ने लिखा था और ये किससे संबंधित था, तो ये नंद वंश या मौर्य काल से संबंधित था, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो है ये ए सही हो जाएगा। फिर देखते हैं दो जो है ये मालविकाग्निमित्रम जो कालिदास की पुस्तक है ये किससे संबंधित है, तो ये जो था शुंग साम्राज्य से संबंधित था। देखिए नेक्स्ट फिर तीसरा जो कह रहा है गार्गी संहिता जो कात्यायन ने लिखा था वो जो है वो यूनानी आक्रमण से संबंधित था पुस्तक। फिर चौथा जो है देखिए यहाँ पे हर्षचरित बाणभट्ट जो था, ये हर्षचरित बाणभट्ट ये कौन से साम्राज्य से संबंधित था, तो ये परमार वंश हर्ष हूण आक्रमण से संबंधित पुस्तक लिखा गया था। फिर देखिए यहाँ पे पांचवा जो है राजतरंगिणी का कलहन जो ये जो था कश्मीर के इतिहास से संबंधित था। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पे कह रहा है पश्चिम भारत में चालुक्य साम्राज्य के बाद किसका साम्राज्य आया था, तो हमारे पास चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो पश्चिम भारत में चालुक्य साम्राज्य के बाद जो है वो आया था राष्ट्रकूट का साम्राज्य, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट हो जाएगा। तो पश्चिम भारत में चालुक्य साम्राज्य के बाद राष्ट्रकूट का साम्राज्य आया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था, तो हल्दी घाटी का युद्ध जो है वो कब लड़ा गया था बताइए। चार ऑप्शन दिया गया है।
तो इसका राइट आंसर जो है वो 1576 में लड़ा गया था। हल्दी घाटी जो है 1576 ईस्वी में युद्ध हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सन 1210 ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक के पश्चात दिल्ली का सुल्तान कौन बना था? तो 1210 ईस्वी में जो है वो कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद जो है दिल्ली का सुल्तान इनमें से कौन व्यक्ति बना था? तो हमारे पास चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो सन 1210 ईस्वी में कुतुबुद्दीन के पश्चात जो है दिल्ली का सुल्तान इल्तुतमिश बना था। ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कलकत्ता के रॉयल एशियाटिक सोसाइटी का संस्थापक कौन था? तो कलकत्ता में जो रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई थी इनमें से किसने किया था? चलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो बताइए। तो कलकत्ता में रॉयल एशियाटिक सोसाइटी के संस्थापक सर विलियम जोन्स थे। ऑप्शन नंबर बी जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कांग्रेस के किस अधिवेशन में बंगाल विभाजन का विरोध किया गया था? तो कांग्रेस का जो है वो कौन से अधिवेशन में विरोध किया गया था? हमारे पास चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। तो कांग्रेस का जो है वो विरोध किया गया था किस अधिवेशन में, बंगाल के किस अधिवेशन में? तो ये जो है तो बंगाल का विभाजन जो हुआ था वो बनारस अधिवेशन में किया गया था। 1905 ईस्वी में जो है ये कांग्रेस के बंगाल विभाजन का जो विरोध किया गया था वो कांग्रेस के बनारस अधिवेशन 1905 में जो घटित हुआ था। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कह रहा है अल हिलाल समाचार पत्र किसके द्वारा राष्ट्रीयता के प्रचार के लिए शुरू किया गया था? तो अल हिलाल समाचार पत्र जो था वो किसके लिए शुरू किया गया था बताइए। हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है। तो इसका राइट आंसर जो है अब्दुल अबुल कलाम आज़ाद जो है उसके लिए शुरू किया गया था। अल हिलाल पुस्तक जो था अबुल कलाम आज़ाद के लिए शुरू किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इसका राइट आंसर जो है वो इनमें से कौन सा हो जाएगा। तो विश्व का पहला गणतंत्र जो है वैशाली में वो लिच्छवी राजा के द्वारा स्थापित किया गया था। ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अकबर का संरक्षक कौन था? तो इन चार में से जो है वो अकबर का संरक्षक कौन था बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
तो अकबर का संरक्षक जो था वो बैरम खां था, ठीक है, अकबर का संरक्षक बैरम खां था। ऑप्शन नंबर बी जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आधार संख्या है, देखिए चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है आधार संख्या क्या है, एक विशिष्ट पहचान पत्र संख्या है। तो आधार संख्या एक विशिष्ट पहचान संख्या है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे? तो लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष इनमें से कौन व्यक्ति थे, बताइए। राइट चार आंसर दिया गया है आपके पास। तो लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष जो थे वो जीवी मावलंकर थे, ठीक है, जीवी मावलंकर थे। ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कह रहा है किस आधुनिक शहर का पुराना नाम उदंतीपुरी था? तो इनमें से किस शहर का नाम जो था पुराना नाम उदंतीपुरी था? तो बताइए, हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है। तो इसका राइट आंसर जो है वो बिहार शरीफ का नाम जो था उदंतीपुरी था, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिहार शरीफ का नाम उदंतीपुरी था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कह रहा है रक्त की वर्षा किस देश में होती है? तो चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर जो है इनमें से कौन सा हो जाएगा। तो रक्त की वर्षा जो है वो इटली में होती है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पे कह रहा है मंगोलन जलडमरू मध्य स्थित है। चार ऑप्शन है, बताइए मंगोलन जलडमरू मध्य जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर जो है मंगोलन जलडमरू मध्य जो स्थित है प्रशांत एवं दक्षिण अटलांटिक महासागर के बीच में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बांग्लादेश से भारत का कौन सा राज्य सटा नहीं है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, इनमें से जो है वो बांग्लादेश जो है, बांग्लादेश से कौन सा राज्य सटा नहीं है? तो बताइए इसका राइट आंसर जो है इनमें से कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो मणिपुर हो जाएगा। बांग्लादेश से जो है भारत का मणिपुर राज्य जो है वो सटा नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संबलपुर किस नदी के किनारे बसा है? तो चार ऑप्शन है, संबलपुर बताइए किस नदी के किनारे बसा है? तो संबलपुर जो है वो महानदी के किनारे पर स्थित है। ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारत के प्रथम मंगल अभियान का क्या नाम था? तो भारत के जो प्रथम मंगल अभियान था उसका इनमें से चार ऑप्शन में से क्या नाम रखा गया था? तो बताइए इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा।
तो इसका राइट आंसर जो है मार्स ऑर्बिट मिशन रखा गया था। भारत के प्रथम मंगल अभियान का नाम क्या था? मार्स ऑर्बिट एम ओ एम रखा गया था। ऑप्शन नंबर सी जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बिहार के किस जिला में सर्वाधिक गोखुर झील पाए जाते हैं? तो बिहार के कौन से जिला में जो है सर्वाधिक गोखुर झील पाए जाते हैं? हमारे पास चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर जो है इनमें से कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वैशाली जिला में जो है बिहार के गोखुर झील जो है सबसे अधिक वैशाली जिला में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है देश भर में कितने क्षेत्र ग्रामीण बैंक कार्यरत है? तो देश भर में जो है भारत में कुल कितने क्षेत्र ग्रामीण बैंक जो है अभी काम कर रही है? तो बताइए हमारे पास चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर जो है कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो अभी एक सौ छियानवे जो है वन नाइन्टी सिक्स जो है वो कुल बिहार में सॉरी पूरे देश में जो है ग्रामीण बैंक के रूप में काम कर रही है। कुल एक सौ छियानवे बैंक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सरकार ने दक्षिण भारत के किस नगर में रेल कोचों के उत्पादन हेतु संयंत्र स्थापित करने का निर्णय फरवरी 2012 में लिया है? तो बताइए चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा वो राज्य है जहां पे रेल कोचों के उत्पादन हेतु संयंत्र स्थापित करने का निर्णय जो है वो भारत सरकार ने लिया है 2012 में। तो इनमें से कौन सा वो शहर है बताइए। तो इसका राइट आंसर जो है वो कल पल कक्कड़ हो जाएगा, पल कक्कड़ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कह रहा है बिहार के कितने जिलों में केयर्न एनर्जी सर्च लिमिटेड द्वारा पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस का अन्वेषण आरंभ हुआ है? तो चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर जो है इनमें से कौन सा हो जाएगा। तो बिहार के कुल तेरह जो है वो जिलों में एनर्जी सर्च लिमिटेड पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस का अन्वेषण आरंभ किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भौतिक तुला कार्य करता है। तो भौतिक तुला जो है वो किस सिद्धांत पर काम करता है? तो चार ऑप्शन दिया गया, बताइए इसका राइट आंसर जो है इनमें से कौन सा हो जाएगा। तो भौतिक तुला जो है वो समांतर बल के नियम पर काम करती है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कोणीय त्वरण का मात्रक क्या होता है? तो कोणीय त्वरण का मात्रक जो है इनमें से क्या होता है बताइए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
तो कोणीय त्वरण का मात्रक जो है रेडियन प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गणना में सहायता सहायक गणितीय साधन के रूप में लघु गणक की संकल्पना निम्नलिखित में से किसने किया था? देखिए हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो लघु गणक की खोज जो है जॉन नेपियर ने किया था। लघु गणक की गणना जो है वो जॉन नेपियर ने किया था। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न यंत्र से विद्युत धारा का मापन करते हैं, इनमें से कौन से यंत्र से जो है विद्युत धारा का मापन कर किया जाता है? तो बताइए इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो विद्युत धारा का मापन जो है हम लोग एमीटर से करते हैं, विद्युत धारा को एमीटर से मापा जाता है। ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टेनलेस स्टील निम्नलिखित का मिश्र धातु है, इनमें से स्टेनलेस स्टील जो है इनमें से किस धा-, मिश्र धातु जो है वो किसका है? इनमें से कौन से तत्व को मिलाने से स्टेनलेस स्टील का निर्माण होता है? चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो लोहा, क्रोमियम और निकेल को मिलाने से जो है वो स्टेनलेस स्टील का निर्माण होता है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदायी है। तो ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी है? बताइए, चार ऑप्शन दिया गया है आपके पास। तो ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदायी गैस जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड है, सी ओ टू, ठीक है, वो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक जेट इंजन में वायु ईंधन अनुपात का क्रम है। तो बताइए चार ऑप्शन दिया गया है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो एक जेट इंजन में जो है वायु ईंधन अनुपात का क्रम जो है वो पंद्रह अनुपात एक होता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में किस प्रकार का प्रकाश सबसे अधिक प्रभावशाली होता है? तो चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो है वो लाल रंग का प्रकाश जो है सबसे अधिक प्रभावशाली होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नींबू व ग्रेपफ्रूट में मुख्यतः कौन सा एसिड उपस्थित रहता है? देखिए चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर जो है इनमें से कौन सा हो जाएगा। तो नींबू व ग्रेपफ्रूट में मुख्यतः जो है साइट्रिक एसिड पाया जाता है, ठीक है, साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सजीवों में क्या पहचान है? तो बताइए सजीवों में जो है इनमें से क्या पहचान है? चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
तो सजीवों में जो है वो श्वसन, प्रजनन, रक्त संचरण, ये सभी जो है वो पहचान है कि वो सजीव है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट हो जाएगा, ये सारे पहचान है सजीवों में, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से अंकुरण के लिए सामान्यतः किसकी आवश्यकता नहीं होती है? तो देखिए चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर बताइए क्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है किसी भी बीज को जो है अंकुरने के लिए प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो त्रिवेंद्रम में स्थित है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? तो त्रिवेंद्रम में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कह रहा है क्रिकेट विश्व कप 2015 की मेजबानी किसके द्वारा की गई? तो क्रिकेट विश्व कप जो है 2015 की मेजबानी इनमें से किस देश के द्वारा किया गया था? तो बताइए, चार ऑप्शन दिया गया है। तो इसका राइट आंसर जो है न्यूजीलैंड एवं ऑस्ट्रेलिया के बीच जो है 2015 की मेजबानी किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कौ को किसके द्वारा पर्सनालिटी ऑफ द ईयर 2015 घोषित किया गया है? तो बताइए चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें से राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो कौ को जो है पर्सनालिटी ऑफ द ईयर 2015 घोषित किया गया था याहू इंडिया के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बिहार का प्रसिद्ध जट जटिन लोक नृत्य कब आयोजित किया गया था? तो चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर जो है इनमें से कौन सा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे बिहार का जो प्रसिद्ध जट जटिन लोक नृत्य है ये भी पूछा जा सकता है कि बिहार का लोक नृत्य जो है ये जट जटिन है, ठीक है। तो बिहार का लोक नृत्य इनमें से कौन सा है? तो जट जटिन जो है ये बिहार का लोक नृत्य है और ये जो है सावन कार्तिक में जो है इसका आयोजन किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पे कह रहा है भारत में बारहवीं राष्ट्रीय आइस स्केटिंग चैंपियनशिप की मेजबानी किस राज्य ने किया है? चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर जो है इनमें से कौन सा हो जाएगा। तो भारत में बारहवीं राष्ट्रीय आइस हॉकी स्केटिंग चैंपियनशिप की मेजबानी जो है वो जम्मू कश्मीर राज्य ने किया था। ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कह रहा है विंडोज आधारित कंप्यूटर में दो फाइलें एक ही फोल्डर में नहीं हो सकती है। यदि हमारे पास चार ऑप्शन है, इनमें से क्या नहीं हो सकती है बताइए।
तो इसका राइट आंसर जो है वो नहीं हो सकता, उनके नाम और फाइलों के प्रकार एक है। तो ये जो है right answer option number C हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, अक्टूबर 2016 में दुनिया का सबसे बड़ा समुद्री अंतरिक्ष क्षेत्र एमपीए किस तट पर बनाया गया था? चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर जो है इनमें से कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो अंटार्कटिका में हो जाएगा। एमपी जो है वो किस तट पर एमपीए बनाया गया था? तो अंटार्कटिका में बनाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, कंप्यूटर में किसी फाइल का प्रकार किसके डैश से पहचाना जा सकता है? चार ऑप्शन है, बताइए इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो फाइल एक्सटेंशन के द्वारा जो है पहचाना जा सकता है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिलते रहेंगे। और दोस्तों अगर आपने हमारे पिछले वाला वीडियो नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, वहाँ से आप जाके सारे वीडियो को देख लें, क्योंकि आपका एग्जाम बहुत ही जल्द होने वाला है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।